अक्बर का कक्ष दवा देता हकीम महाराज अब कैसी है आपकी तबियत हकीम साहब अब क्या बताएं आपको हमें ना ही कुछ अच्छा लगता है ना ही नीद आती है ना ही हमें हमारी तबियत में सुधार होता दिख रहा है हकीम साहब हमारे मंत्रीगर्ण को बुलाया जाए मंत्रीगर्ण का अक्बर के काक्ष में आगमन माराजी जयो हुकूम जापना मैं बहुत ही उर्जाहीन और उबाव महसूस कर रहा हूँ मुझे रादभर नीन नहीं आती माराज आप मिराशन होएं आप जल्दी स्वस्थ हो जाएंगे सभी मंत्री आपस में विचार में मर्श करने लगे और उन्होंने एक योजना बनाई क्यों न कुछ ऐसा किया जाए जिससे हमारे राजा का स्वास्त्य और खुशी दोनों लोट आए हमें जल्दी कुछ ऐसा करना होगा जिससे महाराज की हसी वापस आजाएं तो फिर देर किस बात की महाराज के प्रिय मंत्री बीरबल को जल्द ही बुलवा लेते हैं बिलकुल मंत्री बीरबल को सूचना देकर जल्द बुलवा लेते हैं बीरबल का महल आगमन बीरबल मंत्री गण समवाद मुझे सूचना देकर जल्द बुलवा लेने के पीछे का क्या कारण रहा बीरवल जी महराज की तब्या दिन परती दिन बिगरती जा रही है वह ना हसते हैं ना सोते हैं उनके कथनानुसार वह सारा दिन उबावपन महसूस करते हैं अब आप एक कुछ उपाय सुझाए और अपने राजा का स्वास्ते पहले की तरह कर दीजिए निश्चे ही अपने राजा के प्रती हम सभी का करतव बनता है कि उनके स्वास्त में सुधार किया जाए अकबर के कक्ष में अकबर बीरवल समवाद महराज की जै हो यह क्या महराज यदि आप इसी तरह अस्वस्त रहे तो प्रजा का हित कौन सोचेगा बीरवल हमारा हसने तक को मन नहीं करता हम अपना हित नहीं सोच पा रहे हैं तो प्रजा का कैसे सोचे अगर ऐसी बात है, तो मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाता हूँ, जिससे आपका नकेवल स्वास्त ठीक होगा, अपि तु आपके होटों की मुस्कान भी लोटाएगी पीरवल, तो सुनाओ कहानी एक जंगल में सौ साल पुराना बरगत का वरक्ष था, जिस पर अनेकों पक्षी रहते थे सभी पक्षी रोज सुबह अपने बच्चों के लिए भूजन की तलास में उड़ी जाते और शाम को जब लोट कराते तब अपने बच्चों को भूजन देते बीरवल कितने पक्षी ऊड़ते थे पांच सो पहला पच्ची ऊड़ा फुर अब दूसरा पच्ची ऊड़ा फुर अब तीसरा भी ऊड़ा फुर फिर उसके बाद बीरवल महराज 497 अभी भी बच्चे हैं वो भी तोड़ेंगे फुर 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 सभी पक्षी तो ऊड़ गए वीरवल अब क्या होगा होना क्या है महराज शाम को लोट कराएंगे अपने बच्चों को खाना खिलाएंगे और अगली सुबह फिर एक बार फुर हा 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 बीरवल अब बस भी करो तुमारी कहानी से हमें अब नेंज भी आने लगी है आप विश्राम कीजिए महराज मैं आपकी खिद्बत में प्राते हाजर होता हूँ बीरवल की बुद्धी मता और चत्राई की सभी मंतरी गणों ने अकबर के एक अक्ष में परदे के पीछे से कहानी सुनकर प्रशन साकी